आदरेनी महिंत जी का पुश्पार्च स्वागत करें, सिरी मती सौनुग अखर आप भी मंच पर आएं, आदरेनी महिंत जी का पुश्पार्च स्वागत करें, सिरी मती उशा शिवरे जी आप भी आएं, सिरी मती उमा शिवरे जी आप भी मंच पर आएं, आदरेनी महिंत जी क करें हमारे वीच आद्रोणी राकेश-फोजदार जी आगए है मैं उनसे करें ते आधेली राकेश-फोजदार जी outside है मैं स्री मुकेश याधार जी को अमलतिक करता हूँ कि आप आफ रादेली राकेश-फोजदार जी का पुष्भार से स्वागत करें सिरी मुकेश यादर जी शुरी मती तारा रभी माली मिली जी से अलोगर आप भी आए दादा अजुक्ष बुच्च स्वागत करें श्री मती जोती अभे वर्मा आप में मंच पर आए दादा मधुपाराओं की हरने का पुश्पार्श स्वागत करें श्री मती अनिता राजिस माश्री अली से भी अलोग करूगा आप भी आए आदरनी सिव चोमे जी का पुश्पार्श स्वागत करें शिरी मती अर्चनल दिनकु मिश्णा आप भी मंठ पर आए आदर्नी भरभ जी का कुश्पार से स्वागत करें श्री मती रंजना मुकी स्यादों जी से मैं अन्रोद करूगा आप भी मंच पर आए आदरेनी सिप्चोबे जी का पुस्पार से स्वागत करें श्री महेश बावनिया जी आप भी आएं दादा मदू का रावजी हरने का पुस्पार से स्वागत करें श्री अनोफिगाल जी राजोरिया आपसे मैं अन्रोद करूँगा आप भी आएं आदरिनी महिंदी जी का पुषपार से स्वागत करें श्री सुनीर मनवारे जी आपसे अन्रोद करूँगा आप भी आएं दादा मधूपार राओ जी हरेने का पुश्पार से स्वागत करें श्री मती लता माधर जी आप भी मंच पर आएं आदरनी महिंद जी का पुश्पार से स्वागत करें श्री मती संपत भाईया जी से में अलोत करूँगा आप भी आएं दादा मदुपाराव जी हैने का स्वागत करें श्री अशोख पुब्राम जी आप भी मंच पर आए महिंत जी का पुश्पास से स्वागत करें श्री मती सीमा विके जी आप भी आए आदर्यनी शिफ चोबर जी का पुश्पास से स्वागत करें आदरेडी कुंदी क्राठोर जी और सिशोधिया जी आप प्रप्राप्ने अस्थान प्रेंड करें सिरी मती अंजूराने जी आप भी मंच पर आएं हमारे आदरेडी राकिश फोजदार जी का पुषपास से स्वागत करें सिरी शंतोष उपाध्या जी आप से में अनुद करूँगा आप मंच पर आएं आदरेडी राकिश फोजदार जी का पुषपास से स्वागत करें तो पुस्प में स्वहगत करें स्री जैकुमार छोक्षे जी आप मैं एल्रणिय राज कुमार खंडेलबा जी को पुछ पाश्च स्वहगत करें श्री मती विम्ला लंद किशोर आप भी मंच पर आए आधरनी भरत जी का पुश्पार से स्वागत करें श्री मती निर्मला मुन्नाग वाला आप भी मंच पर आए हमारे अतिजी गाड़ दादा मधुकर आजी हैने का पुश्पार से स्वागत करें श्री किशलान जी आजाओं आप भी मंच पर आएं हमारे अतिधी आदेनी बरत जी का पुश्पार से स्वागत करें श्री दीप से शिशोधिया जी आप से मैं अन्रोद करूँगा आप आएं दादा मजू का राओ जी हैने का स्वागत करें आदेनी तपेश गौर्दी से मैं अन्रोद करूँगा आप भी मंच पर आएं आदेनी राकेश फोजदार जी का कुश्पार से स्वागत करें सिरीमति वंदला भी मंछ उपिनाजी से मैं अमरोट करूँगा आप भी मंच-पर आएं और आधरनी गौर्फावर साहप का पुछत करेबिगो आदरनी जै कुमार्टी जोग से आप से मैं अम्रोद करूँगा तरप्या आप मंच पर आएं आदरनी भरत जी का पुश्पार से स्वागत करें मैं आदरनी अमीन दाइंग जी आप भी मंच पर आएं और आज के हमारे कारणब के दिक्स्ता कर रहें आदरनी अरणी जिश्प चोबे जी का पुश्पार से स्वागत करें इसी करम में मैं आदरनी राजेश सोनी जी को अमंच करता हूँ आदरनी कुल्दी प्राठोर जी आप भी आएं आदरनी शिश्प चोबे जी का पुश्पार स्वागत करें आदरनी सोनी जी आप आएं और हमारे शिश्प चोबे जी का पुश्पार से स्वागत करें राजेश सोनी जी माया गोर जी से मैं लोड करूँगा आप भी मंच पर आएं और गादा मधुकर राओ जी हरने का पुश्पार से स्वागत करें स्री हरगजिन जी मीना समय पाल आप भी आएं जादा मधुकर राओ जी हरने का पुश्पार से स्वागत करें इसी क्रम में मैं नन्द किशोर यालो जी को अमद्द करता हूं आप भी मंच पर आएं शिफ चोबे जी का पुश्पार से स्वागत करें स्री मदण लान जी ढूंग रहें आप आएं आधरग्न शिफ चोबे जी का कुश्पार से स्वागत करें स्री कार्ण जी स्री डी-स्वाई जी से ब्यान करूँ हाँ आप लिज ने का पुश्पार से स्वागत करें मैं श्री प्रमोट तिवारी जी को अमन्तित करता हूँ वे आए और गागा मधु का राव जी हैने का पुछ पार्श स्वागत करें आदरनी प्रमोट तिवारी जी है मुकेश यादव आप से मैं अन्रोहत करता हूँ आपी मंज़ पर आए आदरनी श्री चौबय जी का पुछ पार्श स्वागत करें मुनना पठागी जी से भी मैं अन्रोग करऊंगा आप मंचपर आए आदरनी गौर स Зап पुछ पार्श स्वागत करें मैं आपको अमंदित करता हूँ, आप आएं, हमारे अधरनी शिर्ट चोबे जी एवं गोर साब का पुश्पार्चे स्वागत करें शिरी विकास नारोलिया जी से मैं अंदोत करूँगा, आप भी मंद्च पर आएं हमारे अधरनी हा दिक्स्ता करने का पुश्पार्चे स्वागत करें शिरी प्रवीन चैंदरवांशी जी आप भी मंद्च पर आएं आधरनी शिर्ट चोबे जी का स्वागत करें आधरनी स्री नार Marx जी खंडेलवा आप से मैं रोत करूँगा, आप मंद्च पर आएं और आदरणी शिर्ट चौबे जी का पुश्पार से सवगत करें सिरी अभे बर्मा जी को मैं आमतित करता हूँ आप भी मंज़पर आए और आदरणी महिंत जी का पुश्पार से सवगत करें सिरी सौरब नायक जी को भी मैं आमतित करता हूँ आप भी मंज़ी पर आए और आदरेने महिंजी जी का पुश्पार से स्वागत करें श्री अर्पिक मालवी जी स्वागत करें श्री बबलु यादाउ जी आपको भी आमज़ित करता हूँ आप आए अदरेने गौर साथ का पुश्पार से स्वागत करें शिरी सचिन कोबर जी को मैं मंद्धित करता हूँ वे आए हमारे अतिती आदरणी राकिश फौसदार जी का पुष्पार्श स्वगत करें शिरी पार्शत अंजू रानी शाह से मंद्रोत करूँगा आप मंद्ध पर आए और आदरणी मधुका राउजी हरेले का पुष्पुच स्वगत करें अंजू रानी शाह स्री अनिर जोषी जी आपसे में अन्रोत करता हूँ आप मंद्ध पर आए इसी क्रम में मैं पार्शाद लता माधवगी से भी अन्रोत करूँगा आप मंद्ध पर आए हमारे जादा मधुका राजी हरेले का पुष्पार से स्वगत करें श्री नानक राम जी कदम आप ही मंद्ध पर आए का फुश्पाः से स्वगत करें से बंटी मोरी जी आप भी मंज़ पर आएं और हमारे आदेज़नीय चौबें जी का सवगत आदेज़ने से उतन絼 perhaps 있어요 श्री दीपक बस्तरवार जी, श्री मुन्ना गॉला जी, आप से मैं लोट करूँगा, आप आए और क्यादा मधुकार राल जी हरिने का पुषपार से स्वागत करें, आजरणी ये मुन्ना गॉला जी, श्री सत्यांदिर के वारी जी से अंद्रोट करूँगा, आप भी मंच् श्री मती, आजरणी मम्ता गॉला जी से मैं लोट करूँगा, आप भी मंच्पर आए, आजरणी श्री चोबे जी का पुषपार से स्वागत करें, श्री नागेंदी चेवारी जी, आप से भी मैं लोट करूँगा, आप मंच्पर आए, आजरणी श्री चोबे जी का पुष करता हूं आप भी मच पर आए आदमी हृ आप टोबस और जी का पुशपार से स्वगत करें शृ 기분 ऐसे अभी कर पुष्पार स्वागत करें मैं श्री नायन जी आदम को मैं अमतित करता हूँ आप भी आएं और हमारे आधरनी राजकुमार की खंडेल जाल का स्वागत करें श्री नायन जी आदम श्री राजे समाली जी को मैं अमतित करता हूँ आप भी आएं आज के हमारे आती थी दादा मधु पर आवजी हरेने का स्वागत करें शिरी अभीनाष्त दिवारी जी आपको भी आमेंदर करता हूँ आप मंच पर आए आगरेंदी शिर्ट चोबेंजी का पुषपार स्वागत करें आगरेंदी महिंद जोक्से जी से ने अन्दोद करूँगा क्रेपया मंच पर अपना स्थान घ्रहन करें आदरेनी ये महेंद जोकसेजी जबत करें आदरेनी गुटू हुई है नगरपाली का इद्देश जी महेंद जोकसेजी का स्वादत करते हैं आदरेनी गुटू है आदरेनी शिप चोबे जी का स्वादत करें आदरेनी नीलिमा गुट्ता जी को मैं अमन्सित करता हूँ आप भी आएं आदरेनी शिप चोबे जी का पुष्पार से स्वादत करें अकलेश खंडेल वाद जी से मेरा पुनह अन्डोध है क्रपे आप मल्च पर अपना स्थान द्रंगरें आदरेनी अकलेश खंडेल वाद जी सम्माने अतिथी घरव संद रामजी वाबा मेले में पधारे सभी अतिथी रख्या दगरपाली के परशेध हार्दिक खारविक अफिरंदन करती है धन्य हमारा ये सहर जिसमें संद रामजी वाबा गौरी शहा वाबा जिसे संदों की कर्म भूमी है तभी हमारे इस सहर में चारों तरब शुक्सांती अमन्चैन है आप लोग अफ़ार के माध्यम से सुनते होंगे और पढ़ते होंगे फला सहर में जाती भाद धर्म भाद को लेकर निवाद हुआ मगर संद रामजी वाबा और गौरी शहा वाबा की ऐसी क्रपा की जो की हमारा सहर पूर्त है शांती और अमन्चैन में रहता है जब जब माधुर्गा की पृधिमाय निकाली जाती है मुस्लिम भाईयों के द्वाराण का स्वगत किया जाता है और जब जब ताजिये निकाले जाते हैं हिंदू सेक्रेटरों द्वाराण का स्वगत किया जाता है ऐसी एकता की अनूठी विशाल संत गौरी शाह बाबा, राम जी बाबा के इस मेले में इस मेले को सफल बनाने में हमारे साथ जिला प्रशासल, पुलिस प्रशासल, नगरपाली का और अन्य संस्थाओं की पुदस्तियों के माध्यन से सभी डिपार्टमेंट का पूरत है सहयों किलता है तब ही जाकर ये भब मेला शुरू किया जाता है और इस मेले को और भब रूप देने में आदरेली नगरपाली का अध्यक्ष जी चुक्कि उनका इस दूसरा वर्स है पहला वर्स ही बहुत ही चुलोती पूर वर्स रहा क्योंकि परिशत में आते ही एक बहुत बड़ी जवाबदारी राम जी वापा का मेला और नर्मदा जैनकी थी तो इस वार आदरेली अध्यक्ष महदे की ये कोशिस है कि इस मेले को और भी भबिता दी जाए और आप सभी नादरेलिकों से आदरेली पत्रकार बंधों से सभी प्रशास्निक कथिकारियों से जिला प्रशास्न से हम सहयोप्य आशा करते है और मैं हमारे आदरेली सुन्दर्दास जी महत जी से अनुर्द करूँगा कि आदरेली सुन्दर्दास जी महत आए और रामदास स्वामी महराज की गादी जो है वो सिंगा जी महराज की गादी से शुरू होती है और पीसे नमबर के हमारे संत गुरु साव महराज जो पैतूल के पास मलाजपुर में है ये तीनों गादियां एक ही मद्दी है निर्गुन उपासना का इनका उद्देश है और इन्होंने मद्द्देश के चारों कौनों में संतों निर्गुन उपासना की पद्धती को प्रसार में लाए हैं और देखिए बाबा को इस नगर हुसंगाबाद में आये हुए तीन सो चार सो साल हो गए हैं बाबा पहले जब आये हैं यहां भांद्रावान के पास गहानावड में महराजी ने तपस्या की है और इन्होंने तपस्या में लगे हुए थे उसी समय एक महान बाड का दरस्ट आया और यहां बाबा तप कर रहे थे वहां पीत पानी हो गया मगर महराजी का जल तक्तु पह संयम था तो वो जल जो है वो कुछ नहीं कर सका और जल की दिवाल फिज गई उसके अंदर बाबा ग्रस्टी के लोग सब बैठे रहे बागी बाबा का जल से कुछ भी नुक्सान नहीं हुआ और वो प्रसंद्चित भजन करते रहे हुसंगाबाद के लोगों ने दूसरे दिन जाके देखा तो महराजी के आसरम में जल की दिवाल खिची हुई है और भजन कर रहे हैं और पूरा सामान सुरक्षित हैं बाबा ने वहां पर खेती की थी पर खेती में हिंसा की कुछ वारत आते हैं समझ में आई तो महराजीन है फिर खोज़ खेती करना उचित नहीं समझा और तमाखू लगाने के बाद तमाखू लगाने लगे और शूकने पे तमाखू को तोड़ते थे हरी तमाखू नहीं कोड़ते थे और बाबा उस तमाखू का इस्ताग जो है साल भर पुराते थे और होसंगा बाद मैं आके यहां दुखान लगा के बाबा और अपना धंदा करते थे महराजी इसवर के भरों से धंदा करते थे और माया से आसकत नहीं थे बाबा अपना बाल वुशा के बजार में तमाकू, तराजू, तक्ती जिस पे भाव लिख देते थे अपने हाँ से तौलो और ले जाओ उस पे तक्ती पे भाव लिख देते थे देखिए भजन का प्रभाव अपने हाँ से तौलो और ले जाओ बादी बाबा चादर ओड़कर सोहं से अपना संबंद लगाते थे सोहमधार उनकी परमात्मा से कनेक्शन रहता था तो महराजी ने ऐसा भजन किया कि पूचर है किसी की दृस्टी में नहीं आया तो फिर परमात्मा को कैसा देखा तो बावा कहरे तन मन अर्फ मिलो सादो भावी तन और मन को अर्फन करकर संतों और सादों को मिलो वो उनकी किर्फा के विगर निर्गुन नदाकार के दर्सन होना बहुत असंब हो है इसलिए गुरू पधती इन गाजियों से चली है और लोग सिच्छ लोग मंत्र जीठा लेकर जो है गुरों को गाएं और उस मानी को खरीड के अपने जीवन में उतारने जीवन में उतारने की है तो हम्हें और भी लोग बोलेंगे तो मैं अपना यहीं पर पिसराम दे रहा हूं बाणी का सब लोगों को जै माराज जै शिराम रामदास स्वामी महराज की जैए स्री ताराचंजी कदम जी तो ने विमला याजमतिती माया गोर जी संपत्त भाईयां जी महेश बाबरियां जी आधर्णी रूसिया जी वर्मा जी से बिनी करूँ गा उस्वार्य स्वागत करें श्रीमती वंदना चुटीले जी से बिनी अनौत करूँ गा लता माधल जी को त कुछ पहर से स्वगत करें आधरनी किशन वासाप जी से भी अंडोद करूंगा। आप भी आएं आधरनी विधान जी का स्वगत करें। की मेंदोट करांगा आप भी आए आधर्नी जी का स्वागत करें घरेंगर जोग विशेश और वीद्धिय का पुष्पार से स्वागत करें कु स्वागत की बेला को यही विरांद देते हुए हमारे बीच सायोग मेसेश आवासिय बिद्धियालें द्रश्किवजिता के के ये लोग एक गीत प्रस्तुत करेंगे गुमर गुमर रसले बरसले इबाद गिया ओ मोरे भैया गारी जला लो अन्नो के तुम्तुन मेरे लगा लो गुमर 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 रसले बरसले इबाद गिया गुमर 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 रसले बरसले इबाद गिया गुमर गुमर रसे ले बार रसे रही बादे लिया अंगोर बhurया गड़ी चलाओ अंगोर बMONस कर दिया अंगोर बर्या गड़ी चलाओ जिन रश्टीहिन बच्चों ने सिद्ध कर दिया कि कला किसी चीज की महताज नहीं होती बहुत सुन्दर प्रस्तुदी मैं कारप्रम को आगे बढ़ाते हुए हमारी नगरपाली का जक्ष जी आधरनिये स्रीमती माया नारूले जी वामंदित करता हूं आप मुधन के लिए आए आधरनिये माया नारूले जी आज संत श्रो मनी रामजी बावा मेले के उतगाटन के अफसर पर हमारे बीच मंचाशीन हमारे मुग कतीती के रूप में हमारे होशंगावाद इतारसी विदानसवा चेतर के लोकप्रिये विधायक बंडित गिर्जा सं रहे दादा मधुकर राओ जी हरने विस्ष प्रतीती के रूप में हमारे बीच हमारे रामजी बावा समाधी के महेंत सुंदर्दास जी गो संबर्धन बोट के उपात जक्ष पंडिस सिप चोवे जी और नगरपालिका के पूरबत जक्ष सम्मानी अवद विहारी गौर जी मंचा सी नतीती में हमारे राकेश भौजदार जी महें चोकसे जी राजकुमार खंडेलवाल जी मनोर बढ़ानी जी भरत राजपूच जी चंदन सिंग पर्यार जी रमेश पटेल जी और हमारे पारशदों में तेजकुमार गोर जी उशा ढोंगरे जी कमला सैनी जी और ता जोती बर्मा जी, अनीता माशिया जी, अर्चना तिनकू मिश्रा जी, रंजना मुकेश यादव जी, महेज बाबर्या जी, माया प्रकास गौर जी, अनोके राज़ोर जी, सुनिल मनवारे जी, लता मादव जी, संपध माईया जी, अशोग कुश्राम जी, सीमा गुईके जी, अन्जुरानी साय जी, संतोष उपाध्या जी, निसार खान जी, तपेश गौर जी, जैकमार चौकसे जी, विमला यादव जी, निल्मला यादव जी, किशन यादव जी, दीप सिंग सोसोधिया जी, वंदना चुटीले जी, और नगर पालिका में विधाय प्रतिनिदी अमीन रायन जी, समस्त पार्शत पती, और मंचाशेन समस्त हमारे अधिकारी कर्मचारी गान, हमारे सियो मो साब, और सामने बैटे हुए समस्त हमारे अतीती गान, गणमान नागरित माताओ वेहनों, चुकि आज विधीबत सुभे, रामजी बाबा समाधी पर पूजन अर्चन के चादर गोरी साह बाबा की दरगा पर चड़ाई गई, कारिकरम का पूजन विधी से विधीबत सुभारंब किया गया, और आज ओप चारिक मेले का हुदगाटन हमारे मंचासी नतीतियों के करकमलों दारा यहां संपन हुआ, हमारे जो परंपरा चली आ रही रामजी बाबा मेले की 38 बरसों से रामजी बाबा की समादी से चादर गोरी शाह बाबा की मजार तक ले जाई जाती है, वो कारिकरम आज हमारा सुभे सभी पर्शद के पार्शदों दारा और हमारे नगरपालिका के कर्मचारी और नागरिकों की उपस्तिती में संपन हुआ, अभी जैसे म रामजी बाबा की विसेश महिमा हैं, उन्होंने उनकी महिमा का पूर्ण रूप से आपके सामने विस्तार बताया कि क्या क्या चमतकार हमारे शंति शरोमणी जी के, रामजी बाबा के और गोरी साहे बाबा के थे, और उनकी जो अनूठी दोस्ती थी, वो दोस्ती की मिशाल आज भी हमारे होशंगवाद नगर में देखने को मिलती है मैं इस अबसर पर आपको यह अस्वस्त करना चाहती हूं मंचा सी नतीतियों को और सामने वैठे गड़मान नागरिकों को कि जैसी शंत शिरोमणी और गौरी साहर बाबा की दोस्ती थी बैसी हमारी परशद में हमार कुलारे संचलन करता दोर आपको दे दी गई थी पुने एक बार रामजी बाबा की जैब ओलेंगे आयो जित इस मेले के सुवारम के आउशार पर मंच पे पदारे हुए परम आदर्नी सम्मानित अजितिगंड, आदर्नी संजले भहिया, इटार सी उशंगाबाद के लोगप्री विदायक, वीद नेगम के अज्यक्स दादा मदुकर राओ जी हरने, गौ सम्मादर वोड के अज्यक्स भाई शिव चोवे जी, श्री गौर साहब, भरत सिंग जी, महन चोकसे जी, राजा खंडेलवाल जी, मनोर बढ़ानी जी, चंदन भहिया, और सभी सम्मानित नगरपालिका के पारशद गंड, कर्मचारी गंड, सामने बैठे हुए सम्मानित नागरिकगर्ण, माताओ बेहनों और पत्रकार बंदुओं, आज हम जिन संत की पावन इसमृति में इस मेले का आयोजन करने जा रहे हैं, निश्चिती वे प्राता इसमरनी हैं, निर्गुण मत के संत, और उनकी इसमृति में ये मेला इसलिए भी आयोजित करना बहुत जर कर सकता है, और अपने पुनों को उदे कर सकता है, और आज में विशेश रूप से, इस मेले के आयोजन के समय में, नगर पालिका की अध्यक्ष स्रीमति माया नारुलिया जी का बहुत आवारी हूँ, कि उन्होंने यहां पर हम सब को गुलाया, सम्मानित किया, एक कावत में हमेशे सुनता था कि बड़ा होना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन बड़पन उससे भी अच्छी बात है, और हमारे अध्यक्ष में यह बड़पन देखने को मिलता है, और उनके कारों से इस बड़पन को वो सिद्ध करती है, मैं अधिक समय नहीं लेके उनको बहुत ध दन्यवाद देता हूं और इस मेले के उत्रोतर अच्छे आयोजन के लिए संतरामजी दास बावा से प्रातना करता हूं, और एक सुजाओ देना चाहता हूं कि पूर में ये मेला जो पशु मेले के रूप में आयोजित होता था, वह परमपरा अप समाथ हो गई है, अगर व चोवे जी कौम अंतित करता हूं में आये और उत्बुधन के माध्यन से में मार्गरशत प्रस्तुत करें आदर्निय शिप चोवे जी मजपर प्राजमान, आज के कारकम के अद्देक्ष आदर्निय दादा, मानी बिधाईक जी, आदर्निय राकेश भिया, गौर साब, पूझी महराइश्री, भरत जी, मनोहर जी और इस सारे कारकम को एक्ता के सूत्र में बानने वाली मेरी बेहन, नगरपालिका के अद्देक्ष माया जी और माया जी ने जितने नाम लिये थे, उन सब को न दोराते हुए, सब को सरद्धा पूरवक नाम लेते हुए, सामने बैठी हुई मात्रशक्ति, उपस्तित, नाकरिक बंदुओ, पूझी महराइश्री ने, संतिश्री के बारे में आपको बताया, मैं उसको दोराना नहीं चाहता है, केवले इतना निवेधन करना चाहता हूँ, उनके चर्णों में, उनकी समाधी पर, कि है प्रवू, अगर आपने हमें जन्म दिया है, तो हमारा जीवन सार्थ हो, इसलिए हमसे ऐसी कोई भूलना हो, जिससे हमारे मन में पस्तावा रहे, और देखने और सुनने व मैं हमारे छेत्र के लोग प्रिये विधायत, आदरेनी पंडित गिर्जा संकर्जी सर्मा से अन्रोद करूँगा, आप आए और हमें मार्ग शन्ले, आदरेनी पंडित गिर्जा संकर्जी सर्मा रामजी वाव मेले के उद्गाटन के आऊसर पर, इस उद्गाटन समारो में पधारे, कारज़म के अद्भशता कर रहें समानी मदुविया, समाधी के समानी महंजी, आतिछी गान gegangen समानी शेच्वोद जी, समानी गौर साहब, समानी राकेर भाई, समानी महिंदर भाई, इस मेले की मेजबान अगरपाली का क्या देख सम्मानिया माया नारोलिया जी मच्चा सीन सभी आती थी गान सभी सम्मानि पारशद गान उपस्थित भाईयो पहनो आज उद्गणन का उसार है रामजी बाबा मेले का लंबी परंपर आ रही है हमारे यहाँ इस मेले की वैसी ही कायम है और इस मेले के माध्यम से हमारे छेटर के हमारे शेहर के लोग उनके प्रती अपनी श्रद्दा की एक और भावना का प्रदर्शन करते हैं मेला सफल हो ऐसी हमारी सुबकामनाय है अद्देख जी सभी पार्शनों नगरपाली का प्रशासन को और ये सफलता बनती है लोगों के आने से मनोरचक कारिकम में लोग आए यहाँ व्यापार व्यवसाई के लिए लोग आए जूला जूलने आए और सरकारी प्रदर्शनियों में आए जतने ज़्यादा लोग इस मेले में आएंगे नगर के आसपास के उतनी ही इसकी सफलता मानी जाएगी और इसके लिए जरूरत है बहतर प्रवंद की मैं आशा करता हूँ कि अज्देख जी के निजरत तुमें ये प्रवंद बहुत अच्छा होगा इस वर्स और वर्सों से बहतर होगा विवस्था कायब रहेगी और अच्छे कारकम होंगे एक बार फिर उत्गाटन आउसर पर समूची नगरपाली का परशब को बढ़ाई देते हुए आप सभी को इस दस दिन का है तिक जी साथ दिन का है मिला इस दस दिन के मेले के लिए पूरे शेहर भर में और छेतर भर में आमंतन देते हुए रोज कारकमों में पदा रहे हैं रोज मनो रज़क कारकमों में इस साल है धन्यवाद जैहिंद मैं उद्बोधन के इसक्रम को आगे बढ़ाते हुए आज की कारिकन का धक्ष्टा कर रहे हमारे दादा मदुका राओ जी हैने को आमन्तित करता हूँ आप आए और अपना उद्बोधन पस्तुत करें आदर निये मदुका राओ जी आउसर पर उपस्तित हमारे ख्षेत्र के विधायक आदर निये गिर्जा भाईया जो आज मुक्यातिती भी हैं आदर निये महंत जी आदर निये गौर साथ पूरवद्देक्ष वरतमान अत्यक्ष श्रीमती माया नारोलिया जी भरत सिंग जी मनुहर जी पढ़ानी आदर निये चंदन सिंग जी आदर निये महेंदर जी आदर निये राच कुमार जी स्रीयमों साहब सभी पारशद गण उपस्तित भाईयों और भेलों भारत बिश्व का एक अजीब और विचित्र देश है जिसने हजारों लाखों संद गुरू रिशी मुनी पैदा किये जिनोंने की मनुष्य को कैसा जीवन जीना चाहिए इसकी शिक्षा अपने जीवन में उन सब बातों को उतार कर दी उसी श्रेणी के संद हमारे रामजी बावा थे जिनों और चार सो साल पहले वो यहां आविर भूत वे थे और आज तक हम प्रतिवर्ष उनके प्रति आम जन की श्रद्दा बढ़ती जाती है उसका कारण यह ह है कि भगवान की जो शक्ती है दिव्य शक्ती है जो उनकी कीरती है वो उनके कर्मों से प्रतिक्षन बढ़ती जाती है और हम सब लोग उनसे प्रेणा प्राप्त करते हैं उसी उस आयोजन को दस दिन तक बढ़ाने का अर्थ ही यह है कि अजिकादिक लोग उसमें शामिल हो और उनके जीवन से प्रेरना लें, उनके प्रती उनकी श्रद्धा बढ़े और उनका जैसा जीवन था, निरासत ग्रहस्त के समान उनों जीवन जीवन जीआ और हमारे सामने अपने जीवन का उधारन प्रस्तित किया हम उनके जीवन से फ्रेड़ना लेकर अपने जीवन को सार्थक करें यही इस मेरे का और राम जी बावा के जो उफदेश है उनका आर्थ है मैं आशा करता हूँ कि उनका जो कुछ भी दर्शन है उसको हम अंगी करते हुए अपने जीवन को धन्य करेंगे आपने यहाँ पुलाया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै राम जी बावाद अंत मैं मैं हमारे मुख्य नगरपाली का धिकारी आदरणिये दीपक राई जी को मंत्रित करता हूँ वे आए और हमारे सम्माली अंतिती गड़ों का इब हम सम्माली नगरेकों का आवार प्रखट करें मुख्य नगरपाली का धिकारी आदरणिये दीपक राई जी स्क्राइब है आज के कारी का में उपस्ते हमारे अनमे आज प्रखट करें